Hello everyone, welcome to our channel Everyday Life. आज की हमारी रोचक और उपयोगी जानकारी है difference between Kapoor and Bhimseni Kapoor. यह वीडियो हमारे पिछले वीडियो का विस्तार है और यहाँ इस वीडियो में कपूर का अर्थ है प्राकृतिक शुद्ध कपूर। तो चलिए शुरू करते हैं। आज सबसे पहले ये प्राकृतिक कपूर, ये जो टुकड़े आपके सामने हैं, यह है शुद्धतम कपूर, जिसको Cinnamomum कैम्फ्रा पेड़, जो मुख्यतः चीन, जापान, वियतनाम और भारत में हिमालय के निचले क्षेत्रों में उगता है, से प्राप्त किया जाता है। इस Cinnamomum कैम्फ्रा पेड़ की लकड़ियों को छोटे-छोटे चिप्स जैसे टुकड़ों में काटकर पानी में पकाया जाता है और इस प्रक्रिया से उत्पन्न भाप को एक दूसरे हौद या टैंक में एकत्र कर लिया जाता है। इस टैंक में ऊपरी परत में कपूर के लच्छे या फ्लेक्स इकट्ठे हो जाते हैं। इन फ्लेक्स को फिर दबाकर कपूर का तेल अलग कर लच्छों को सुखा लिया जाता है और इस तरह इस प्रक्रिया से शुद्ध प्राकृतिक कपूर तैयार हो जाती है। इस पूरी प्रक्रिया में छह से सात दिन का समय लग जाता है। कपूर प्राकृतिक सफेद रंग का सुगंधित दरदरा या क्रिस्टलाइन चिपचिपा मोम जैसा तत्व है, जिसका रासायनिक सूत्र या chemical formula C ten H sixteen और ओ है। Cinnamomum कैम्फ्रा अंग्रेजी में कैम्फर ट्री और हिंदी में कर्पूरा नाम से प्रचलित है। इस पेड़ में कैम्फर तत्व कूट-कूट के विद्यमान है, इसलिए भारत में अक्सर पेड़ की पत्तियों से कपूर प्राप्त किया जाता रहा है। परंतु आज भारत में इस तरह के पेड़ का कपूर अक्सर जापान और वियतनाम से ही आयात किया जाता है। कपूर का शरीर पर शांतिदायक प्रभाव पड़ता है। आयुर्वेद में बहुत से रोगों जैसे बुखार, सूजन यानी इन्फ्लेमेशन, दमा, खांसी, गाउट, गठिया आदि में कपूर का उपयोग दवा के रूप में होता है। यह कपूर जड़ी बूटी की दुकानों, ऑनलाइन स्टोर, हेल्थ स्टोर और डिपार्टमेंटल स्टोर में उपलब्ध है। आज दूसरा ये टुकड़े टुकड़े जैसा कपूर है भीमसेनी कपूर, जो अंग्रेजी में बोर्नियो या ब्रूस कैम्फर कहलाता है। हिंदी में इसे भीमसेनी और बरास कपूर कहा जाता है। इस कपूर को ड्राइबैलेनोपस कैम्फ्रा वैज्ञानिक नाम वाले पेड़, जिसका दूसरा नाम ड्राइबैलेनोपस एरोमेटिका है, की गोंद से प्राप्त किया जाता है। इस पेड़ से तेल जैसा पीले रंग का पदार्थ निकलता है, जिसको ऑयल ऑफ कैम्फर कहते हैं। यह तेल तनों के बीच के छेदों या कैविटी में इकट्ठा हो जम सा जाता है और इसी तत्व से भीमसेनी कपूर को प्राप्त किया जाता है। भीमसेनी कपूर का यह पेड़ भारत के दक्षिण भाग से निकट देशों इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप, मलेशिया तथा बोर्नियो में पाया जाता है। इस भीमसेनी कपूर का मुख्य रासायनिक तत्व बोर्नियोल या कहें तो आइसोबोर्नियोल होता है, जिसका रासायनिक सूत्र या chemical formula C ten H eighteen और ओ है और यह तत्व भी गुणों में कपूर से मिलता जुलता होता है। आइसोबोर्नियोल भी सफेद, सुगंधित, दरदरा या क्रिस्टलाइन तत्व है। यहाँ आप इस पैकेट पर देख रहे हैं, इस पर आइसोबोर्नियोल फ्लेक्स लिखा गया है, जबकि इस डब्बे पर भीमसेनी कपूर। बाजार में ये इन दोनों ही नाम से उपलब्ध है। भीमसेनी कपूर में बहुत से औषधीय गुण होते हैं। इसका उपयोग गठिया, हैजा, निमोनिया जैसे रोगों को दूर करने वाली आयुर्वेदिक तथा हर्बल दवाइयों में किया जाता है। इसका उपयोग बहुत सी त्वचा की समस्याओं को दूर करने में भी होता है। भीमसेनी कपूर जड़ी बूटी की दुकानों, पूजा की दुकानों, डिपार्टमेंटल स्टोर्स और ऑनलाइन स्टोर्स में उपलब्ध है। इस 100 ग्राम भीमसेनी कपूर का मूल्य दो सौ तीस रुपये है। यह भी कपूर की भांति सालों साल टिकता है। इसको आप नमी, गर्मी और रोशनी से दूर संभाल कर रखें। ये है कपूर के टुकड़े और यह है भीमसेनी कपूर के टुकड़े, जो यहाँ आकार को छोड़ के दिखने में लगभग एक समान है। भीमसेनी कपूर यहाँ हमारे पास थोड़े बड़े-बड़े टुकड़ों में है, मगर इसके छोटे टुकड़े और पाउडर भी बाजार में उपलब्ध है। ये दोनों कपूर दो अलग-अलग पेड़ों से रासायनिक प्रक्रिया द्वारा प्राप्त किए दो अलग-अलग तत्व हैं, परंतु इन दोनों की सुगंध और भारत में Everyday Life में इनका उपयोग लगभग एक समान है। दोनों को धार्मिक अनुष्ठानों, प्रसाद आदि में उपयोग किया जाता है। इस बोतल पर भीमसेनी कपूर भी लिखा गया है, जबकि इस कपूर को Cinnamomum camphora या सरल शब्दों में कहें तो असल कपूर के पेड़ से प्राप्त किया गया है। हमने जितनी भी कंपनियों या ब्रांड का शुद्ध कपूर देखा और उपयोग किया है, लगभग सभी कपूर निर्माता शुद्धता के प्रतीक के रूप में अपने कपूर पर भीमसेनी कपूर लिखते हैं। और पूछने पर उनसे पता चला कि भारत में अक्सर भीमसेनी कपूर को शुद्ध कपूर माना जाता है। कपूर के विषय में यह तथ्य थोड़ा हास्यपद है, पर शायद बाजार का यही चलन है। इस बोतल पर पाका कपूर भी लिखा है। पाका और पकाई कपूर भारत में खाने योग्य कपूर या एडिबल ग्रेड कैम्फर को कहते हैं। ये दोनों ही कपूर बिना कोई निशानी छोड़े जलते हैं। आप यहाँ इस वीडियो में ये देख पा रहे होंगे। और हम आशा करते हैं आज की हमारी कपूर और भीमसेनी कपूर की यह झलक आपकी Everyday Life में ज़रूर उपयोगी रहेगी। Thanks for watching and keep enjoying our everyday life.